चरण का रण जारी है और चटवे चरण में उत्रपदेश की 14 सीटों पर मद्दान हुरा है सुबा से अब तक की तस्वीर क्या है सबसे पहले आपको वो बताते हैं यूपी में अब तक 37.2-3% मद्दान हुआ है अमेटकर नगर में सबसे जादा 41.5-9% मद्दान हुआ है हूलपूर में अभी तक सबसे कम वोटिंग हुई है यहाँ पर जो वोटिंग परसेंटेज है वो 33.05% है इलावाद में 34.06% मद्दान हुआ है सुल्तानपुर में जहां से मेनका कांधी 1.25% में है वहाँ पर 38.42% मद्दान हुआ है प्रताबगड में 36.01% दी मद्दान हुआ है श्वाबस्ती में जहां से साकित मिश्वा चुनावी मैदान में 36.74% दी मद्दान यहां पर हुआ है दो मरिया गण जहां से जगदमिका पालिक बारफिर से ताल ठोक रहे हैं यहां पर वोटिंग परसंटेज के बात करें तो 37.64% दी मद्दान हुआ है बस्ती में 40.07% दी मद्दान हुआ है संत कभीर नगर में 36.99% दी मद्दान हुआ है लालगंज में 38.12% दी मद्दान हुआ है आजमगर जो के एक VVIP सीट है हर किसी की निगाहिस पर है यहां पर भी 38.37% दी मद्दान हुआ है जौनपूर में 37.41% और मचली शहर में 37.36% आखिर में भदोही में 35.82% अभी हम आपको सुबा से अब तक पोटिंग के तस्वीरे दिखा रहे है तमाम बड़े चेहरों ने आज मद्दान किया है राश्पती दुरबदी मुर्मू को आप देख सकते हैं इसके लवा पूर राश्पती रामनात कोविन ने भी मद्दान किया लोगतंत्र के इस महापर में शिर्कत की उप राश्पती जहदीब धनकर भी अपनी पतनी के साथ मद्दान करने के लिए पहुँचे कॉंग्रेस ने तराहूल गांधी इसके लवा प्रियंका गांधी मेंका गांधी एज़ जश्वंकर हरदी पुरी गौतम गंभीर बासुरी सुराज इन सब ही ने आज लोगतंत्र के समहापर में शिर्कत की और अपने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया अब हम आपको वोटिंग की छे और तस्वीरे दिखा रहे हैं आप देखें वे देश मंतरी एस जश्वंकर ने मदान किया लोगों से भी मदान किया अपील की नायव सिंग सेनी हर्याणा के मुख्य मंतरी उन्होंने भी मदान किया बासुरी सुराज जो कि खुद भी प्रत किया और केंद्रे मंतरी हर्दी पूरी को भी आप देख सकते हैं उन्होंने भी अपने मताधिकार का इस्तिमाल किया उप्राश्पती जगदीद धनकर ने दिल्ली में वोटिंग की और लोगों से भी वोट करने की अपील की भारत के लिए अजूबा है कितनी संख्यामी लोग मत करते हैं मताधिकार दाइत्व भी है ताकत भी है भारत विश्व का सबसे जवलंत शक्रिये प्रभावी लोगतंतर है दुनिया के लिए एक मिसाल है समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार अमरनात मोरिया ने दावा किया है कि फूलपूर की जनता बदलाव चाहती है जनता का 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 उप्राव जनता का परिवरतन चाहती है फूल्पूर की महां जनता बदलाएं परिवरतन चाहती है परिवरतन चाहती है यहां से लहावत भी स्विजाले पड़ता है यहां नोजवान भी रोजगार है प्रदेश शियुमुक के निर्वाचन अधिकारी ने लोगों से बूद पर आकर मतदान करने के अपील की और कहा कि लोगतंतर किस महापरवका हिस्सा बने है कि अपने देश की सरकार बनाने में अपने क्षेतर का जन प्रतनिदी चुनने में सभी अपनी सक्रिय भूमी का निभाएं और मदेश थल पर आकर अपने मतदान मतदिकार का प्रयूग अंबिटकर नगर की डियम अविनाश सिंग ने लोगों को बड़ी संख्या में मददान करनी के पील की ये स्वस्त लोगदंत्र की यही है पहचान आपके सामने मौझूद है आप इनको देखिए ये हमारे बुजुर्गवार जो हैं वीलचेर पे आए हैं और उसके कितने खुसी के साथ इनों ने अपने मतदिकार का इस्तमाल किया है निश्चत रूप से जो एक यहां पर विवस्ता है आप देखरों गेट से लेकर पूरे अंदर तक कहीं पर भी हर जगहां सेड़ लगा हुआ है किसी प्रकार की कोई धूप की गुंजाइस नहीं है पीने के पानी के विश्ता है गुड़ यहां पर रखा गया है टॉयलेट जाने माने कभी सुरेंदर शर्मा ने लोगों से बूट देने के अपील कि और साथ ही बढ़ती जनसंक्या को लेकर सक्ती की बात कहीं ऐसा ना हो कि आप तो घर में बैठे मुश्कडाते रह जाएं और दिल मुश्क के भाग में रोना लिख जाएं ऐसा काम मत करना कभी भी जिन्दी में है एक ही दिन तो मुल्क आपके लिए मांगता है उस दिन भी नहीं आओगे तो फिर कब जागोगे क्या मुद्धे आपके रहे जिन मुद्धों की वज़ा से आप अपने घर से बाहर निकले और लोग भी अपने घर से बाहर निकले एक ही मुद्धा है इस देश के किसी भी आदमी को आखो में आसू नहीं आए कोई सरकार ऐसा काम नहीं करें उसके हसाने काम मत करो यार उसको रूलाने का काम भी मत करो जानफूर में हमारे समाता संकेत मिश्वा ने वोट देने के बाद जो लोग बाहर निकले उनसे बातचीत की वो भी आपको दिखाते हैं हमारा समाज सशक्तो हो देश सशक्तो हो राष्ट शशक्तो हो और विश्व में हमारा पर्चम लहराए इस चीज़ को ध्यान में रहते हैं ज 1700 एगा इस उम्मीद के साहक्त निमध्दान किया है देखे सबसे पहले तो देश ससक्तो नारी ससक्ती करण का जो इतना कारेक्टरम चल रहा है हमारी सरकार उस पर बहुत काम कर रही है तो नारी सुरक्षा नारी ससक्ती करण ही और ये फर्स टाइम वोटर हैं ये देखिए ये इनके चेहरे की मुस्कान देखिए पहली